नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम यूपीटेट 2021 के लिए बाल विकास के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। ये सभी प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके यूपी टेट एग्जाम के लिए, इसलिए आप लोग इसे ध्यान से देखिए और एक एक प्रश्न को समझते हुए चलिए। अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट में भी बताइएगा, पूरा स्कोर भी अपना लास्ट में बताइएगा। पहला प्रश्न आपके सामने है, बाल्यकाल का समय होता है। इस वीडियो में हम बाल्यकाल, शैशवावस्था और किशोरावस्था संबंधित कुछ प्रश्न देखेंगे, जो कि आपके एग्जाम में निश्चित रूप से इनसे एक दो नंबर तो जरूर क्लियर है, इस वीडियो से आपका तैयार हो जाएगा। देखिए ध्यान से देखिए, बाल्यकाल का जो समय होता है वो क्या होता है? जन्म से लेकर तीन वर्ष, तीन से लेकर छः वर्ष, छः से लेकर बारह वर्ष, दो से लेकर दस वर्ष। दोस्तों आपको पता है बाल्यकाल का समय क्या होता है? वो होता है छः से लेकर बारह वर्ष तक। इसका ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा तीसरा। बाल्यकाल का समय छः से बारह तक होता है। अगर आपसे पूछा जाए इसी में शैशव काल का समय होता है, प्रश्न यह भी पूछ सकता है, तो आप बताएंगे जन्म से लेकर छह वर्ष तक का जो समय होता है वो आपका शैशवावस्था कहलाता है। आपसे किशोरावस्था के बारे में पूछा जाए कि किशोरावस्था का समय बताइए, तो किशोरावस्था का समय 12 से लेकर 18 वर्ष तक होता है। और आपसे प्रौढ़ावस्था पूछा जाए तो प्रौढ़ावस्था का समय 18 से लेकर 40 वर्ष तक होता है। तो एक प्रश्न से इतनी चीजें आपको जानकारी मिली। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। चरित्र का विकास होता है। चरित्र का विकास कैसे होता है? क्या ये इच्छा शक्ति द्वारा होता है, या बर्ताव एवं व्यवहार द्वारा होता है, या नैतिकता द्वारा होता है, या उपरोक्त सभी द्वारा होता है? तो आपको पता है चरित्र का जो विकास होता है वो उपरोक्त सभी द्वारा होता है। आपका इच्छा शक्ति द्वारा भी होता है, आपके व्यवहार पर भी निर्भर करता है आपका चरित्र कैसा होगा, नैतिकता पर भी निर्भर करता है। ठीक है, तो तीनों ऑप्शन इसमें राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं, कैसे होते हैं आपको ये बताना है। तो शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप आप देखेंगे मूल प्रवृत्त्यात्मक, संरक्षित, संज्ञानात्मक, संवेगात्मक। आपका आंसर इसमें क्या होगा कमेंट बताइए। देखिए शैशवावस्था में बच्चों के जो क्रियाकलाप होते हैं दोस्तों वो आपके कैसे होते हैं? मूल प्रवृत्त्यात्मक होते हैं। पहला ऑप्शन इसमें राइट है। मूल प्रकृति के अनुसार ही बच्चे शैशवावस्था में अपना काम करते हैं। ठीक है, जैसे कि उनको गुस्सा आने पर जो है रो रोकर अपना प्रकट करते हैं, या फिर खुश होते हैं तो हंसते हैं, तो इस तरह से मतलब मूल प्रकृति के अनुसार वो व्यवहार करते हैं। नेक्स्ट है बाल विकास में, बाल विकास में प्रक्रिया पर बल होता है, वातावरण अनुभव की भूमिका पर होता है, या गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन होता है, अथवा उपरोक्त सभी पर। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा? बाल विकास में क्या होता है दोस्तों, इसे ध्यान रखिएगा, बाल विकास में आपका गर्भावस्था से लेकर के किशोरावस्था तक का पूरा अध्ययन किया जाता है। तो तीसरा ऑप्शन आपका इसमें राइट है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न अब हम देखेंगे, विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है, आपको ये बताना है।
बुद्धि का अधिकतम विकास इसमें पूछा गया है। बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। देखिए शारीरिक वृद्धि कब होती है ज्यादा, ये भी प्रश्न अभी इसमें है, तो ये भी पूछा गया है। तो बुद्धि का अगर पूछेगा कि किस अवस्था में बुद्धि का अधिक विकास होता है, तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किशोरावस्था हो जाएगा। तीसरा ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। अगर यहाँ पे शारीरिक वृद्धि की बात पूछेगा तो आपका शैशवावस्था हो जाएगा, ठीक है, उसमें लगभग तीन वर्ष तक ज्यादा वृद्धि होती है। तो इसमें आपका किशोरावस्था। मानव विकास की बात करते हैं, मानव विकास कैसे होता है? मात्रात्मक, गुणात्मक या कुछ सीमा तक आप मापनी अथवा एक और दो दोनों। तो इसमें आप देखेंगे मानव विकास जो होता है वो मात्रात्मक भी होता है और गुणात्मक भी होता है, ठीक है। तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? दोनों हो जाएगा, मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों सही है। मात्रात्मक में क्या होता है दोस्तों, इसमें आपका जो है शरीर के, बच्चों के शरीर की लंबाई, भार, इन सब पर जो है विकास होता है। और गुणात्मक में जो है वो बौद्धिक विकास होता है, ठीक है, संवेगात्मक विकास होता है। तो इस तरह से जो है दोनों ऑप्शन इसमें राइट है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है आपके सामने, शर्म और गर्व जैसी भावना का विकास किस अवस्था में होता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, वृद्धावस्था। इसमें आप देखिए शैशवावस्था में तो बिल्कुल नहीं होता है, वृद्धावस्था में भी नहीं होगा शर्म और गर्व की भावना, और किशोरावस्था में भी नहीं होता है। ये जो है बाल्यावस्था में आपका होता है। दूसरा विकल्प इसमें सही है, बाल्यावस्था में जो है शर्म और, शर्म और गर्व जैसी भावना का विकास होता है। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा, ये प्रश्न कई बार पूछा गया है। चलिए सभी प्रश्न लगभग कभी ना कभी पूछे ही गए हैं यूपीटेट एग्जाम में, इसलिए एक एक प्रश्न आप ध्यान से देखिए, बार बार घुमा फिरा के वही प्रश्न पूछ लिया जाता है। किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार विकास एक सतत और धीमी धीमी प्रक्रिया है, मतलब धीमी चलने वाली प्रक्रिया है और लेकिन सतत चलती है। कोलेसनिक, पियाजे, स्किनर, हर्लॉक। तो ये जो है कथन किसका है? ये कथन है आपका जो है कि स्किनर महोदय का। स्किनर महोदय ने कहा है कि विकास एक सतत और धीमी चलने वाली प्रक्रिया है। नेक्स्ट है तनाव और क्रोध की अवस्था आपको बताना है, शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था, वृद्धावस्था। तो दोस्तों देखिए इसमें तनाव और क्रोध की जो अवस्था होती है वो आपका जो है किशोरावस्था होता है। स्टेनले हॉल ने क्या कहा है, किशोरावस्था बड़े ही संघर्ष, तनाव और तूफान की अवस्था है। ये स्टेनले हॉल ने कहा है, ये कथन भी पूछा जाता है, तो ये भी आप लोग जानते रहिए। तनाव और क्रोध की अवस्था किशोरावस्था होती है। बालक की प्रथम पाठशाला आपको बताना है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। परिवार, समाज, गांव, विद्यालय। क्या बालक की प्रथम पाठशाला गांव होगा? नहीं होगा। समाज होगा? नहीं होगा। विद्यालय होगा? नहीं होगा। परिवार जो होता है ये बालक की प्रथम पाठशाला माना जाता है, ठीक है। पहला ऑप्शन आपका इसमें सही है, परिवार बालक की प्रथम पाठशाला है। वीर पूजा की भावना जागृत होती है। वीर पूजा देखिए किशोरावस्था, बाल्यावस्था और देखिए इसमें प्रौढ़-, प्रौढ़ावस्था, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए वीर पूजा ये जो भावना होती है दोस्तों, ये जो है किशोरावस्था में होती है। कब होती है? किशोरावस्था में होती है। इसमें क्या होता है, वीर पूजा में क्या होता है कि किसी प्रसिद्ध व्यक्तित्व को अपना आदर्श मानते हुए अपना व्यवहार उसी के अनुसार समायोजित करना ही वीर पूजा कहलाता है, और ये आपका किशोरावस्था में होता है। चलिए नेक्स्ट है, किस अवस्था में शारीरिक वृद्धि तीव्र होती है? देखिए, इसके पहले बौद्धिक वृद्धि में आपने देखा था किशोरावस्था, शारीरिक वृद्धि आ गया तो इसमें आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? हमने बताया शैशवावस्था में। शैशवावस्था में तीव्र गति से वृद्धि होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न अब हम देखेंगे, यहाँ पे कंफ्यूज मत होना। निरीक्षण विधि में किया जाता है अपना अध्ययन, अपने व्यवहार का अध्ययन, दूसरों के व्यवहार का अध्ययन, व्यवहार विश्लेषण। इसमें आप देखेंगे दोस्तों निरीक्षण विधि में दूसरों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। तीसरा ऑप्शन इसमें देखिए, दूसरों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है निरीक्षण विधि में, ताकि किसी भी प्रकार के पक्षपात ना हो पाए। अपने ही व्यवहार का अध्ययन नहीं किया जाता निरीक्षण विधि में, दूसरे के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। विकास शुरू होता है कब होता है? देखिए उत्तर बाल्यावस्था से, प्रसव पूर्व अवस्था से, शैशवावस्था से, पूर्व बाल्यावस्था से। देखिए विकास जो होता है दोस्तों वो प्रसव पूर्व अवस्था से ही शुरू हो जाता है। बच्चे के जन्म से पहले ही जब गर्भ में होता है तभी से ही विकास शुरू हो जाता है और ये जीवन पर्यंत चलता रहता है। तो आपका इसमें दूसरा विकल्प सही है, प्रसव पूर्व अवस्था से। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? अंतः संबंध का सिद्धांत से, निरंतरता के सिद्धांत से, एकीकरण का सिद्धांत, अंतःक्रिया का सिद्धांत। तो इसमें आप देखिए विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, ये निरंतरता के सिद्धांत से संबंधित है, निरंतर विकास होता रहता है। नेक्स्ट है, विकास की कौन सी अवस्था में ओडिपस और इलेक्ट्रा जटिलता शुरू होती है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था और वयस्क अवस्था। तो इसमें आप देखेंगे बाल बालक जो होता है उसमें शैशवावस्था के दौरान, लगभग शैशवावस्था के दौरान तीन से छह वर्ष की उम्र में उसमें ओडिपस और इलेक्ट्रा जटिलता शुरू होती है। ये ओडिपस क्या है? ओडिपस एक ग्रंथि है और इलेक्ट्रा भी एक ग्रंथि है। ओडिपस आपका जो है, ओडिपस ये जो है लड़कों में पाया जाता है और इलेक्ट्रा ग्रंथि जो होती है ये लड़कियों में पाई जाती है, ठीक है। ओडिपस ग्रंथि जो होता है इसके कारण जो बच्चे होते हैं, जो बालक होते हैं, वह अपनी माता के प्रति ज्यादा ममता दिखाता है और लगाव रखता है, ठीक है। और इलेक्ट्रा ग्रंथि में जो लड़कियां होती हैं वो जो है बच्चे होते हैं तीन से छह वर्ष तक, वो अपने पिता के प्रति ज्यादा लगाव और स्नेह दिखाती हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका ऑप्शन इसमें पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, शैशवावस्था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, मानव विकास की वह अवस्था जिसे सुनहरी अवस्था कहा जाता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सुनहरी अवस्था किसे कहा जाता है? शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था। तो इसमें आपका राइट आंसर है बाल्यावस्था को सुनहरी अवस्था कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा बालक के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव डालने वाला कारक नहीं है? इसमें आप देखेंगे परिवार में गरीबी, कक्षा में नींद आना, स्नेह का अभाव और पारिवारिक क्लेश। तो इसमें आप देखेंगे आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कक्षा में नींद आना, यही ऑप्शन इसमें सही है। ये जो होता है कक्षा में नींद आना, ये मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव नहीं डालता है। बाकी परिवार में अगर गरीबी है तो मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ सकता है, स्नेह का अगर अभाव है तो भी पड़ सकता है, पारिवारिक कलेश होता है तो भी बच्चों पर इसका प्रभाव पड़ता है मानसिक स्वास्थ्य पर। यदि छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से करेगा तो छात्र में क्या आएगी?
शारीरिक शक्ति बढ़ेगी, मानसिक शक्ति बढ़ेगी, परिश्रम करने की भावना जागृत होगी या आत्मनिर्भरता पैदा होगी। तो अगर कोई छात्र अधिकांश कार्य स्वयं के हाथों से जब करेगा तो उसके अंदर आत्मनिर्भरता पैदा होगी। ठीक है, तो चौथा ऑप्शन इसमें सही।